मीरा के तो कोई बेटा नहीं था फिर भी मीरा को जानते हो के नहीं है ऐसी लागी लगन हूं dużo मैंने सुरूх भी नहीं क्यार आपने अंड कर दिया है किसकी बदूलत मीरा के कर्मों की बदूलत मीरा के कर्म इतने स्रिष्ट थे कि मीरा को कुछ और करने की जरूवत ही नहीं पड़ी ऐसलिए कर्म स्रिष्ट करो जब तुमारे कर्म स्रिष्ट regen तो तुम्हे और कुछ करने की जरूवत नहीं तुमारे अपने आप नाम हो जाएगा दूसरी बात और मेत्त पूरनबाद ज्यान रखे मेरा बेटड़ा मेरे सहरा बनेगा क्या वनेगा सहरा सेवा करेगा मैं आप से बात पूछना चाहूँगा मेरे बाई यू अगर एक बुढ़ा बाप या मा चाहर पाई पर पड़ी हो चलने फिरने की सकती curiosity नहों खाने पीने की शमताना हो कितने सेवा कर लेंगा उसके बच्चे जवाब दीजिए कितनी करेंगे और कर भी लें तो क्या वो सुख मिलेगा उसे चारपाई तो चारपाई है ना यह मा सोच कि मेरा बेटा मेरी सेवा करेगा यह सोच मैं अपने देश की सेवा करूँगा मैं अपने धर्म की सेवा करूँगा मैं अपने गोविंद की सेवा करूँगा और जब मैं गोविंद की सेवा करूँगा तो मुझे मेरे बेटे की सेवा की जरूवत नहीं पड़ेगी पूरी दुनिया मेरी सेवा करेगी पूरा जहां मेरे ही सेवा करेगा क्योंकि मैं हूँ और मेरा गोविंद मेरे साथ है मुझे और किसी के जरुवत नहीं हूँ मेरा गोविंद मेरे साथ है मेरा कृष्ण मेरे साथ तू धर्म की सेवा नहीं करेगा ना तेरा बेटा भी तेरी सिवा नहीं करने वाला और अगर तू धरम की सिवा करेगा तो पूरी दुनिया तेरे साथ ख़ड़े होगी उचैनि एक को बेटा नहीं लाखों बेटे वे तेरे पास लाखों बेटे रह Juda इसलिए मेरे वाई बैन अपने जीवन को दुनिया के नाटक से पार खड़ा कर दो दुनिया के नाटकों में अपने जीवन को बिर्थ बरबाद मत करो दुनिया के नाटकों में रहोगे तो जैसे सीन कट होते ही तुमारी वैल्यू नहीं रहती वैसे ही जीवन कट होते ही सांस कट होते ही तुमारी कोई वैल्यू नहीं रहेगी लेकिन कुछ कहानी आच्छी रहती है जिन कहानियों के बल पे एक्टिंग करने वाले को हमेशा याद किया जाता है वैसे ही अपने आपकी कहानी ऐसी बनाओ कि जहां जब तक रहे तेरी कहानी को तुझे देखने वाले लोग कभी भूल न सके जैसे मीरा ने बनाई, तुल्ची ने बनाई, नर्ची ने बनाई, हरिदास ने बनाई, रहिदास ने बनाई, नाम देव ने बनाई और कितने नाम गिनाओं में आपको दुरूब हो, प्रहलाद हो, कितने नाम हैं, रादे रादे बोलना बढ़ेगा बुले महाराज एक पुत्र चाहिये ले फल लिए अपना पतनी को जाके खिला दियो वो फल लिए और उनसे का सुने काम करना तेरी पतनी को क्या उनसे जाके कहना कि उनको क्या करना है सत्यम सचंदयादानम मेकम भक्तोत भोजनम वर्षावदेश्त्रियकार्यम तेन पुत्रेति निर्मला सच बोले ब्रह्मश्यरिका पालन करे एक समयन खाए तो क्या होगा बोले निर्मल मन वाला पुत्र उसको प्राप्त होगा नामदेव ने फल लिया और अपनी पतनी के पास पहुचा नाम है उसकी पतनी का धुंदली क्या नाम है धुंदली और धुंदली से का यह फल खालो तुम्हें पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी और वो फल उसने खाया नहीं वो गाई को खिला दिया अपनी बहन से कहा दिया तुझे जो पुत्र हो मुझे दे देना उसका नाम उसने धुंदकारी रख लिए अपना नाम दुंद्ली और उसका नाम twundhkari लेकिन संत के प्रशास से फ contam ma lada चपुछ से पुट्र हुआ गव को सुट्र को संष्मार मिला वह 23 धर्म-परायन आगे जाके उसको भी एक के पुट्र पेड़ा हुआ जैसे मानव होते हैं बैसा ही, गव करनो पंड़तों ग्यानी दुन्दकारी महाँ खला, गव करन पंड़ता बिद्वान है, माबाब की पूजा करने बादे, सब कुछ है, दुन्दकारी महाँ खला, वो अपुजे टेक दम, जितने भी लोग यहां बैटे हैं ध्यान से सुने तुम कितने भी बड़े धनवान हो अगर तुमारे बच्चे संसकारी नहीं है तो तुम से बड़ा कंगाल कोई नहीं दुनिया में तुम दुनिया के सब से गरीब इंसान हो जिसने अपनी उलाद को दौलत तो दे दी लेकिन संसकार नहीं दे सके कितनी दौलत दे जाएगा जिस दिन तेरा बच्चा बिगाडने पर आएगा न हमाई ब्रिज में कहदे करें पूत सपूत तो क्यों धन संचे अगर तेरो बेटा सपूत है तो ज्यादा धने खट्टा करने की जरूत नहीं है वो अपने आप कमा लेगा और अगर तेरा बेटा कपूत है तो भी कमाने की जरूत नहीं तो कितना भी कमा जा वो सब लाइन में लगा देगा अब बदाएगा आपको सपूत चाहिए कपूत दोने श्तिती में धने कट्टा करने की जरूत नहीं फिर क्या करें बोले देना चाहता है न तो संसकार की संपत्ति दे जा अपने बच्चे को गुणवान बना जा उसे ऐसा गुणवान ऐसा चरित्रवान बना जा कि वो तेरी सेवा भगवान समझके ही करे इतने गुण तेरे बच्चे में होने चाहिए हाँ इधर वाली नहीं बोलेंगी है कितना भी पैसा तो पैसे से इमेज नहीं बनती है संसकार से इमेज बनती है और जब आपका संसकार प्रबल होगा तो आपके बच्चे को जहां भी जाएगा लोग आपका सम्मान करेंगे आपको पूछेंगे आपकी जट करेंगे बजे वो लोग जानेंगे किसका बेटा है इसका बाप कोने इसकी मा कोने जिसने इतना सुंदर संसकारी बच्चा पैदा किया है इतने संसकार दियों से लेकिन संसकार बिगड़ते ही चरित्र बिगड़ जाता है चरित्र बिगड़ते ही जीवन बिगड़ जाता है और जीवन को बिगड़ते ही फिर से इस क्या बचा मैंने कल आपको कहा था एक बात अगर तेरा एक जीवन मानव जीवन बिगड़ गया न तो एक नहीं बिगड़ा 84 लाख जनम बिगड़ गए तेरे एक जीवन अगर ये मानव जीवन बिगड़ा तो सिर्फ एक जीवन नहीं बिगड़ा 84 लाख जीवन बिगड़ गए तेरे और अगर तेरा एक जीवन सुधर गया तो तेरा एक जीवन नहीं सुधरा 84 लाख जीवन सुधर गये मेरे भाई इन साथ दिनों में हम और आप 84 लाख जन्वों को सुधरने की कोशिस करेंगे और द्रणबत्ता के साथ अपने ठाकुर से प्रेम करेंगे इतना प्रेम करेंगे इतना प्रेम करेंगे ठाकुर भी हमें छोड़के कहीं और न जा सके वो भी साथ दिन हमारे साथ मुंबई में स्टे करें हमारे और आपके साथ रादे रादे जोड से बोलना पड़ेगा आपके जीवन में संग का और कुसंग का बहुत बड़ा फर्क पड़ता है दिहान से सुनेंगे पीछे जो लोग खड़ें अगर संभवता हो सके तो आप भी बैठ जाएं कहीं जहां भी जगे मिलें वहीं बैठ जाएंगे और आप आना बन मत करिए कल ये सारे पड़े अटबा देंगे जो भी आस्ता के माध्यम से मुंबई में सून रहे न आप आते रहे ग्राउंड बहुत बड़ा है आप जितनी बड़ी संख्या में आएंगे उतना इहीं विवस्ता और बढ़ा देंगे आप आते रहे बस अरे हम मुंबई आते हैं आपके लिए तो आपको यह आना चाहिए न तो आप सब बड़ी संख्या में ऐसे ही आते रहें कल और विवस्ता करेंगे आप लोग ध्यान से सुने कथा में मन लगाने बहुत मैत्वण है कुसंग और सत्संग जिसके जीवन में सत्संग नहीं है वो मिट जाता है जिसके जीवन में सत्संग है वो बन जाता है जिसके जीवन में कुसंग नहीं है वो बन जाता है और जिसके जीवन में सत्संग नहीं है वो मिट जाता है और हमें भागवत मिटाती नहीं बनाती है मेरे वाई बैन उसर आत्मदेव के पुत्र दुन्दकारी बिगड़ गया उसे कुसंग मिला उसका जन्म ही कुसंग से हुआ मैं माताओं से कह रहा था कि जब कोई गर्व हमारे मन में आ जाए भगवान किरपा करे, कोई संतान को जवजन्म देना हो तो उसमे हमारी व्रत्ती, मन की व्रत्ती, मन का रुझान भगवान के चड़नों में होना चाहिए अधिक से अधिक रामाण पढ़े अधिक से अधिक भगवान से जोड़ी हुई कथाएं सुने जिससे हमारा बच्चा गर्व में ही संसकारी हो जाए यह बहुत महत्व पुर्णवात है आप जितना उसे बाहर अब परिक्षित ने गर्व में ही तो सीख लिया था अभिमान्यों ने गर्व में ही तो सीख लिया था परिक्षित को गर्व में भगवान का दर्शन हुआ आज कल माताएं अगर चाहें तो वो गर्व में ही अपने बच्चे को भक्त बना सकती है दुन्दकारी बिगड़ गया एक बच्चे को अपने साथ में खेलने के लिए ले गया किसी बात पे बिवाद हुआ उसका कंठ दवाया और गोविंदाई नमो नमा कुए में डालाया जब उसे कुए में डाल दिया उसके घरवाले आकर सिकायत करने लगे और जब घर वाले सिकायद करने लगे तो आंतमदेव रो रहे हैं और कह रहे हैं इससे तो मैं पहले ही अच्छा था जब मेरे घर में कोई पुत्र नहीं था पहले कम से कम लोगों की तो नहीं सुननी पड़ती थी कई वार हमारे घर में ऐसे बच्छे आ जाते हैं जिनकी बज़े से माबाप को नीचा देखना पड़ता है कई वार माबाप ऐसा कारे कर देते जिनकी बज़े से बच्छों को नीचा देखना पड़ता है जब घर में बच्चे हों तो माबाप को चरितरवान होना चाहिए और जब घर में माबाप हों तो बच्चों को भी चरितरवान रहना चाहिए कई मेरी बज़े से मेरे माबाप का सर न जुक जाए यह हर बच्चे को सोचना चाहिए मेरे भाई भाई में हर बच्चे को सोचना पड़ेगा गौकंड जी मारा जाए गौकंड जी ने पूचा पिता जी क्यों रोते हो बताया तेरे भाई की बज़े से बोले भाई की बज़े से नहीं आप अपने आप की बज़े से रोते हो ध्यान से सुन लिजे हम सब एक दूसरे पर दोस लगाते है मेरे बाई ने मेरे साथ ये कर दिया मेरे घरवालों ने मेरे साथ ये कर दिया फलाने ने मेरे साथ ये कर दिया लेकिन याद रख किसी ने कुछ नहीं किया जितना भी बुरा किया तूने ही अपने साथ किया हाँ या ना रिष्टे बनाए किसने किसने बनाए और जिंदगी बर बना के किसने रखे मैंने और मैं बार बार एक बात कहता हूँ दुनिया के रिष्टे दुख देते हैं और कनिया का रिष्टा सुख देता है आपको कौन सा रिष्टा चाहिए सुखवाला या दुखवाला सुखवाला और फिर भी मुंबई में घर में बैठके आस्ता उन करना है कैसे सुख मिलेगा बताइए फिर भी घर में ही उन करना है पंडाल में जाओ ना अभी बताओ आप जो बैटे हो आपको सुख मिल रहा ही कि नहीं मिल रहा है क्या उनको घरवालों को उतना ही मिल रहा होगा नहीं मिल रहा हो क्यों बोले जब हम भगवान की सरनागती होते हैं जब हम भगवान के यहां जाते हैं तो हमें सुख की तलास नहीं करनी पड़ती दो दिन अपने आप से जिद कर लो तीश्रे दिन अपने आप ही आनंद वर्षने लग जाता है आनंद की वर्षा होने लग जाती है अपने आप ही अपने आप ही घंगोर वर्षा होती आनंद की कब होगी बोले जब दो दिन अपने आप समझिद कर लेते हैं